नमस्कार, मैं उदय शंकर, न्यूज़ बाइस्कोप में आप सबों का स्वागत है। बात करेंगे झारखंड की, तो झारखंड में एक बार फिर जेपीएससी, जिसे अभ्यर्थी झंझट पब्लिक सर्विस कमीशन भी कहते हैं, एक बार फिर 11वीं से 13वीं परीक्षा हुई है जेपीएससी की, लेकिन एक बार फिर विवाद सामने आ गया है और अभ्यर्थी आंदोलन करने को मजबूर हो गए हैं। अभ्यर्थी पहले आयोग के दफ्तर पहुंचे और जब अभ्यर्थियों के अनुसार उनकी तरफ से कहा गया कि आयोग की अध्यक्ष उन्हें कह रही हैं कि आप लोग CM के पास जाइए, उनकी हरी झंडी का इंतजार है, जैसे ही वो हरी झंडी देंगे तो हम रिजल्ट जारी कर देंगे। तो इसी बात को लेकर वो cmhouse तक पहुंच गए, वहां भी जाकर उन्होंने मांग की, अपना आवेदन दिया। हालांकि CM से उनकी मुलाकात नहीं हो पाई, लेकिन अब अभ्यर्थियों ने साफ कर दिया है कि वो आंदोलन तेज करेंगे। ज्यादा जानकारी के लिए इस वक्त हमारे साथ करिश्मा है। करिश्मा, आप सुबह से कवर कर रही थी। पहले तो ये अभ्यर्थी देखिए आयोग के दफ्तर पहुंचे, शिकायत उन्हें इस बात को लेकर भी थी कि जो कॉपियां करेक्शन कराई गई हैं वो जो कॉपी चेक करने वाले परीक्षक थे उनका जो मानक है वो उन मानकों को पूरा नहीं करते थे, इसे लेकर भी नाराजगी है। कई और भी मुद्दे हैं, क्या कुछ कहा उन्होंने?
जो देखिए जेपीएससी की ओर से जितनी भी परीक्षा अब तक ली गई है सभी विवादों में ही रहा है। इससे पहले भी 7वीं से 10वीं जेपीएससी परीक्षा आयोजित की गई थी, उसमें आपने देखा होगा कि गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए जो अभ्यर्थी है वो सड़क से सदन तक अपनी बात को उठा रहे थे। आपने देखा होगा कई बार आंदोलन भी हुआ। और इस बीच देखिए 11वीं से 13वीं जेपीएससी की परीक्षा आयोजित की गई, परीक्षा भी हुई, लेकिन अब तक जो रिजल्ट है वो घोषित, रिजल्ट की घोषणा जो है वो नहीं हुई है। और यही वजह है कि जो अभ्यर्थी है लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं और जेपीएससी कार्यालय भी जा रहे हैं और चेयरमैन से मुलाकात भी कर रहे हैं। देखिए इससे पहले भी अभ्यर्थी जो है लगातार ये बोलते हुए नजर आ रहे थे कि अगर सितंबर से पहले रिजल्ट प्रकाशित नहीं होगा तो उनके लिए काफी परेशानियों का सामना उन्हें करना पड़ेगा। मैं ऐसा इसलिए बोल रही हूं और अभ्यर्थियों के मन में भी सिर्फ यही डर सता रहा है उदय कि क्योंकि उनका यही कहना है कि अगर आचार संहिता लग जाएगा तो आखिर रिजल्ट कैसे प्रकाशित होगा। तो देखिए अभ्यर्थियों के मन में कई डर सता रहा है और अभ्यर्थी जो है लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं। देखिए आज उसी सिलसिले में जो अभ्यर्थी है वो जेपीएससी कार्यालय पहले जाते हैं, वहां पर चेयरमैन से मुलाकात करते हैं और उसके बाद वो hemantsoren से मुलाकात करने के लिए पहुंचते हैं। हालांकि उनकी मुलाकात CM hemantsoren से नहीं हो पाई, लेकिन अभ्यर्थियों ने लेटर दिया, ओएसडी तक पहुंचना था। उसके बाद उनका यही कहना है कि अगर कल तक रिजल्ट प्रकाशित नहीं होगा तो अभ्यर्थियों की ओर से एक रूपरेखा बनाई जाएगी और अभ्यर्थी आंदोलन करेंगे। देखिए एक ओर जहां hemantsoren लगातार दावा कर रहे हैं उदय कि बहुत जल्द जो रिक्त पद है उसे भरे जाएंगे, सितंबर से पहले 35,000 नियुक्ति जो है वो सरकार करेगी। तो ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि अगर परीक्षा हो गई है तो रिजल्ट कब प्रकाशित होगा, क्योंकि जेपीएससी हो या फिर जेएसएससी, दोनों की ओर से जितनी भी परीक्षा अब तक ली गई है आपने देखा होगा कि वो विवादों में ही रह जाती है या फिर कोर्ट की दहलीज तक पहुंच जाती है और यही वजह है कि जो अभ्यर्थी है वो काफी परेशान हो जाते हैं। आज मैंने कई अभ्यर्थियों से बातचीत की, तब उनका कहना है कि मुख्य परीक्षा हो गई है लेकिन अब तक रिजल्ट प्रकाशित नहीं हुआ है। अब अगस्त भी कहीं ना कहीं खत्म होने वाला है, यानी कि तीसरा सप्ताह अब आने वाला है। तो ऐसे में अभ्यर्थियों के मन में कई सवाल है। अब सवाल ये उठता है कि आखिर आयोग की ओर से कब रिजल्ट जो है प्रकाशित किया जाएगा, क्योंकि अभ्यर्थी जो है टकटकी लगाए बैठे इंतजार कर रहे हैं कि आखिर रिजल्ट कब प्रकाशित होगा। कई ऐसे अभ्यर्थी है उदय जो झारखंड से अन्य मतलब दूसरे राज्य में जाकर पढ़ाई किए हैं, फिर वापस यहीं आए हैं और इंतजार कर रहे हैं कि कब उन्हें अपने राज्य में नौकरी मिलेगी, और यही वजह है कि लगातार इंतजार कर रहे हैं। अब देखने वाली बात होगी कि आयोग की ओर से आखिर कब रिजल्ट प्रकाशित होता है, कब सूची जारी की जाती है।
लेकिन करिश्मा, इतना तो तय है कि अगर जल्द से जल्द कोई निर्णय नहीं होता है तो अभ्यर्थी और बड़ी मात्रा में या फिर जोरदार तरीके से आंदोलन करने को मजबूर हो जाएंगे।
जी देखिए, ये पहली दफा नहीं हो रहा है जब कोई परीक्षा ली गई और अभ्यर्थी आंदोलन की रूपरेखा बनाएंगे। इससे पहले भी कई बार ऐसी परीक्षा हुई है और जब रिजल्ट प्रकाशित नहीं होता, अगर रिजल्ट प्रकाशित होता है, अगर अभ्यर्थियों को ऐसी शंका लगती है कि इसमें कहीं ना कहीं गड़बड़ी है तो अभ्यर्थी आंदोलन करते हैं। और इस बार भी बिल्कुल ऐसा ही लग रहा है। अभ्यर्थियों का कहना है कि अगर प्रकाशित नहीं होता है रिजल्ट तो एक बार फिर से आंदोलन जो है वो देखने को मिलेगा। और आज जब CM house अभ्यर्थी पहुंचे थे तब उनका कहना था कई ऐसे अभ्यर्थी है जो आर्थिक रूप से कमजोर है और उनका कहना है कि एक तो वो परीक्षा दिए, तैयारी किए और उसके बाद जब रिजल्ट प्रकाशित नहीं हो रहा है तो घर वाले भी कहीं ना कहीं उम्मीद लगाए बैठे हैं कि नौकरी हो जाएगी। तो देखिए, आज जब CM hemantsoren से मुलाकात करने के लिए पहुंचे थे, हालांकि मुलाकात नहीं हो पाई, लेकिन अभ्यर्थियों का कहना है कि जो संघर्ष लगातार वो कर रहे हैं वो संघर्ष आगे कंटिन्यू रहेगा और इसी तरीके से आंदोलन करेंगे, प्रदर्शन करेंगे और बड़े पैमाने पर शायद प्रदर्शन अभ्यर्थियों की ओर से देखने को मिल सकता है अगर रिजल्ट प्रकाशित नहीं होता है, क्योंकि अल्टीमेटम भी अभ्यर्थियों की ओर से दे दिया गया है कल 12 बजे तक का। उनका कहना है कि अगर 12 बजे तक रिजल्ट प्रकाशित नहीं होगा तो अभ्यर्थी आने वाले समय में रूपरेखा तैयार करेंगे, रणनीति के तहत आने वाले समय में कार्य भी करेंगे।
चलिए करिश्मा, हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो जेपीएससी को लेकर एक बार फिर विवाद सामने आ गया है। देखने वाली बात यह होगी कि आयोग की तरफ से, सरकार की तरफ से क्या कुछ आश्वासन मिलता है, क्या जल्द से जल्द रिजल्ट प्रकाशित किया जाता है या फिर कोई और पेंच फंसता है।